अजे देवगन की रनवे 34 फाइनली ओल ओवर दो वर्ल्ड की स्क्रीन्स पर आज रिलीस हो चुकी है ये फिल्म इस वच्छा से भी खास चर्चा में है क्योंकि इस मूवी को खुद अजे देवगन ने डारेक्ट किया है फिल्म की हर तरफ खूद तारीफ हो रही है जिन सेलिब्स ने भी इस फिल्म की स्क्रीनिंग देख ली है वो इसकी जम कर प्रुशंसा कर रहे है मगर अब हम आपके लिए लेकर आचुके हैं फिल्म का बिल्कुल ओनेस्ट रिव्यू कि आखिर वागई आपको फिल्म सिनमा घरों में देख लिए जानी चाहिए या फिल्म कैसी है क्या खास है फिल्म में क्या गड़बर हुई है तो चलिए बिना टाइम गवाए देते हैं आपको फिल्म का क्विक रिव्यू कैसी है कहानी साल 2015 की दोहा कोची फ्लाइट की इमर्जनसी लेंडिंग की असल घटना से इंस्पाइड इस फिल्म के सेंटर में कैप्टन विकरांथ खना यानि अज़देवगर्ण और उनकी को पाइलिट तानिया अलबर करकी और रकूरपीत सिंग है कैप्टन विकरांथ और तानिया रोंस की तरह 150 पैसेंजर को लेकर दोबई से कोची की फ्लाइट की उडान भरते हैं इस फ्लाइट में अपनी नन्ने बच्चे के साथ पहली बार अकेली सफर कर रही एक मा है सब कुछ जनरल तरीके से चल रहा होता है लेकिन जब ये विमान अपनी मंजल यानी कोची हवाई अड़े पर पहुचता है तो कुछ ऐसा होता है जिसकी कल्पना किसी ने नहीं की होती कोची का मौसम बेहत खराब होने के चलते फ्लाइट को दार ना मुम्किन नहीं होता विक्राम किसी भी तरह लेंडिंग की कोशुच करता है लेकिन विजिबिल्टी नहीं होने की वज़ह से वो सफल नहीं हो पाता उसे फ्लाइट को दूसरी जगल ने जाना पड़ता है इधर प्लेन में फ्यूल खतम होने लगता है ऐसी में उसे मेडे कॉल यानि विना अनुमती के इमर्जंसी लेंडिंग करनी पड़ती है उसका ये फैसला सही साबित होता है या गलत उसे इस फैसले की क्या कीमत चुकानी पड़ती है ये सब जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी फिल्म का रिव्यू इस फिल्म से अजी देवकर ने शुवाई के छे साल बात वापस डारेक्शन की बात दौर संभाली है और इस भूमिका में वो चमकते हुए भी दिखाई दिये हैं कैमरे के आगे बत और आक्टर वो जुतने स्टाइलिश लगे कैमरे के पीछे से उतने ही स्मार्ट शॉट्स दिये हैं फिल्म का ओपनिंग सीन जिसमें कैमरा रनवे से होता हुआ एटी सी यानि एयर ट्राफिक कंट्रोल की तरफ पैन होता है वो क्लास लगता है वही इंटरवल के पहले फ्लाइट के लेंडिंग के सीन सांसे रोग देते हैं इसका श्रै बढ़िया वीएफिक्स के लावा असीम बजाज की उंदा सिनेमेटोग्राफी और अमर मोहिले के ब्रैक्डाउन म्यूसिक को जाता है कुल विलाकर ये फ्लाइट जब तक हवा में रहती है उसकी उडान देखते बनती है लेकिन सेकिंड हाफ में रनवे 34 छोड़ कर जब इनक्वाईरी रूम में पहुशती है उसका रोमांच कम हो जाता है कैसी रगी स्टार्स की एक्टिंग पाइलिट विकरांथ खना के किरदार में अजे देवगन काफी जच रहे हैं तेश तर्रार होने के बावजूद उनके किरदार में एक ठहराव है जो एक्टर ने बखू भी दिखाया है रकूर्पीज सिंग को फिल्म में इमोशन्स दिखाने का काफी मौका दिया कया है और एक्टरिस ने यहाँ कोई कमी नहीं छोड़ी है अमिता बच्चन लिमिटेड भूमिका में हैं लेकिन अपने अभीने से कहानी को वजन देते हैं बुमन इरानी अकांशा सिंग और अंगिरा धरकुबा मुश्किल ही अपने अभीने को अच्छे दौर पर दिखाने का मौका मिला है फिल्म का बहतरीन डारेक्शन कुल मिलाकर आप मुवी में ये तै नहीं कर पाएंगे कि डारेक्टर अचे जादा भेतर है या फिर अक्टर अचे जिस तरह उन्होंने पूरी मुवी को दो हिस्सों में बाट कर पैसी बनाए रखा है उससे उनकी काबिलत का पता चलता है इंटर्वल से पहले का पाट पूरी तरहा रोमांच के नाम है जो आपको हिलने नहीं देगा और इसलिए उन्होंने कई सारे बड़े किरदार इंटर्वल से पहले लाँच ही नहीं किये ताकि इंटर्वल की बाद भी आप सीव से ना उट पाएं म्यूजिक भी है कमाल का म्यूजिक भी मूवी के मिजवास से मेल खाता है गाने जबरन ठूसे हुए नहीं लगते हैं सबसे खास है लेंडिंग के क्लाइमिक्स में शोर वाला बेक्डराउंड म्यूजिक हटा कर एक शान सा धीमा म्यूजिक जो सीन की सीरिसनेस को और भी बहतर बना देता है बढ़ा देता है स्पेशल इफिक्ट्स का इस्तिमाल कहानी की जरूत के मताबिक हुआ है जो उसे वीजुली बहतरी नहीं ही बनाता है फिल्म देखे या नहीं अजे देवगन की इन्विस्टिगेटिव थ्रिलर फर्स्ट हाफ में बेहत मस्बूत है फिल्म का हर सीन रोमांच पैदा करता है लेकिन सेकिंड हाफ में कोटरूम ड्रामा शुरू होते ही फिल्म बेहत धीमी हो जाती है लेकिन मान ली जए कि अजे देवगन की ये मूवी रनवे 34 पूरी तरहा पैसा वसूल है आप किसी भी एज और मिजास के हो आपको मज़ा आना तैह है अगर आप अजे देवगन या रकुल प्रीट सिंग के फैन है तो समझ कीजिए आपके लिए इस सीजन की ट्रीट है हमारी तरफ से इस मूवी को 3 स्टार्स आड़ और 5 आप बिलकुल भी मिस्ना कर पाएं